नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो आपका स्नातक स्तरीय नियुक्ति जो आई हुई है और यह जो है आपका सरकारी वैकेंसी है, सरकारी नियुक्ति है इसमें, तो उसको हम लोग डिटेल से जानेंगे क्या कुछ वैकेंसी निकल करके आया हुआ है, कहाँ से आपका वैकेंसी है, कब तक अप्लाई कर सकते हैं, सब चीज़ हम लोग यहाँ पर डिटेल से जानेंगे। तो अगर पद का नाम इसमें देखा जाए तो फर्स्ट नंबर में आपका सचिवालय सहायक का पद है, वेतन लेवल सेवन का है, योग्यता इसमें जो है आप देख सकते हैं स्नातक होगा। और वहीं कुल पदों की संख्या का बात किया जाए तो काफ़ी अच्छा पद है, इसमें तेरह सौ साठ पद है। वहीं आपका सेकेंड नंबर पे जो है वैकेंसी, इसमें आपका योजना सहायक का पोस्ट निकल करके आया है और आप देख सकते हैं इसका क्या होने वाला है आपका योग्यता तो स्नातक है। और इसमें पोस्ट का बात किया जाए तो यहाँ पर मेंशन है आपका पोस्ट, आप देख सकते हैं पोस्ट जो है यहाँ पर वह वन ट्वेंटी फाइव और फिर यहाँ पर जो है चालीस। उसी प्रकार पहला वाला में भी था आपका, आप देख सकते हैं तेरह सौ साठ और चार सौ साठ। तो अलग-अलग कैटेगरियों में अलग-अलग तरह का जो है पोस्ट निकल करके आपका आया हुआ है, आप देख सकते हैं। उसके साथ साथ आपका थर्ड नंबर पे जो है वह मलेरिया निरीक्षक का पोस्ट निकल करके आया है, मलेरिया निरीक्षक का। और इसमें विज्ञान संकाय में स्नातक या समकक्ष होना चाहिए, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। वहीं data entry operator grade C का भी पोस्ट है इसमें, और इसमें जो आपका योग्यता होगा, योग्यता यहाँ पे मेंशन है आपका क्या होने वाला है, स्नातक के साथ मान्यता प्राप्त संस्थान से पीजीडीसीए अथवा बीसीए होना चाहिए, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट का बात किया जाए तो पोस्ट आप यहाँ पे मेंशन है आपका। वहीं अंकेक्षक का भी पोस्ट निकल करके आया हुआ है, अंकेक्षक का भी पोस्ट जो निकल करके आया हुआ है। और इसमें जो है होने वाला है आपका क्वालिफिकेशन स्नातक गणित के साथ अथवा वाणिज्य के साथ होगा, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट यहाँ पर आपको मेंशन है कितना आपका पद के लिए यहाँ यह वैकेंसी निकल करके आए हुए हैं।
वहीं आपका आंकेक्षक जो है, आंकेक्षक निर्देशालय में इसमें आपका जो होगा न्यूनतम योग्यता, वह आपका स्नातक वाणिज्य अर्थशास्त्र, सांख्यिकी अथवा गणित में से किसी एक विषय में स्नातक होना चाहिए, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो पोस्ट निकल करके आए हुए हैं आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा पोस्ट है इसमें भी। और इस प्रकार आपका कुल पोस्ट जो है वह आप देख सकते हैं, यहाँ मेंशन है आपका कुल पोस्ट कितना है और कैटेगरी वाइज भी पोस्ट यहाँ पे आपका मेंशन किया गया है। कैटेगरी वाइज भी पोस्ट जो है आपका निकल करके आया हुआ है, वह भी यहाँ पे मेंशन है। तो न्यूनतम योग्यता का इसका बात किया जाए तो देखिए आपका ऑनलाइन आवेदन समर्पित करने की अंतिम तिथि तथा अभ्यर्थी के न्यूनतम प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक एवं उपर्युक्त तालिका में वर्णित पदों के सामने उल्लेखनीय न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। जो यहाँ पे न्यूनतम योग्यता दिया गया है उसमें क्या है, आपका अनिवार्य रूप से उत्तीर्ण है, तभी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। वहीं यहाँ पे आरक्षण की बात जो की गई है, तो अगर आप यह जो वैकेंसी है आपका कहाँ से निकल करके आए हुए हैं, तो आपका बिहार राज्य से। तो जो आपका बिहार राज्य का जो आपका रूल रेगुलेशन है आप देख सकते हैं, अर्थात राज्याधीन सेवाओं में आरक्षित का लाभ राज्य के मूल निवासी को ही मिलेगा। राज्य के निवासी हैं तभी आपको आरक्षण का सेवा मिलेगा, लेकिन आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अदर जो स्टेट के लोग भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। और डिटेल यहाँ पे आरक्षण का दिया गया है, आप देख सकते हैं। अगर आप आरक्षण में आएंगे तो यह जो है आपके लिए बहुत ज़रूरी होने वाला है, आप इसे ध्यान से आपको देखना होगा। वहीं <clears throat> अन्य जो बातें दी गई है यहाँ पे हम लोग देखेंगे, इसमें जो प्रमुख है आपका वह एज है, तो एज की बात भी कर लेनी चाहिए इसमें। तो देखिए एज जो है न्यूनतम आपका 21 ईयर होना चाहिए और फिर कैटेगरी वाइज जो है आपका एज यहाँ पे मेंशन है, दिया गया है आपका कितना होने वाला होगा है। वहीं <clears throat> परीक्षा शुल्क पर भी चर्चा कर लेना बहुत ज़रूरी है। तो आपका परीक्षा शुल्क जो होने वाला है, यहाँ पे देखिए आपका कैटेगरी वाइज जो परीक्षा शुल्क होगा वह यहाँ पे मेंशन है। इसके साथ साथ यहाँ पे यह भी मेंशन है, आप देख सकते हैं लास्ट वाला में कि आपका बिहार राज्य से, बिहार राज्य के बाहर के सभी श्रेणी के अभ्यर्थी जो है पुरुष या महिला क्या है उसको जो फ़ी लगने वाला है वह पाँच सौ चालीस रुपये फ़ी लगने वाले हैं। वहीं ऑनलाइन कब तक इसे कर सकते हैं आप, तो आप इसे ऑनलाइन जो है चौदह चार दो हज़ार बाईस से पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस तक इसे आप ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ आपका परीक्षा की प्रकृति क्या होगा, तो वह जो है एग्ज़ाम जो होगा आपका वह आपका वस्तुनिष्ठ होगा। इसमें एग्ज़ाम जो है वह आपका वस्तुनिष्ठ होने वाला है। प्रारंभिक परीक्षा वस्तुनिष्ठ प्रकृति की होगी। वहीं प्रारंभिक परीक्षा का माध्यम से कोटिवार उपलब्ध रिक्तियाँ के पाँच गुना संख्या बराबर क्या है रिजल्ट आपको दिया जाएगा। प्रारंभिक परीक्षा में एकमात्र सामान्य ज्ञान का होगा जिसका निम्नांकन विषय होगा। <clears throat> इसमें सामान्य ज्ञान होगा और इसमें विषय जो होगा सामान्य अध्ययन, सामान्य विज्ञान एवं गणित और मानसिक क्षमता जांच से आपका क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद आपका जो यहाँ पे तो आपका क्वेश्चन रहने वाला है वह यहाँ पे मेंशन किया गया है। कुल प्रश्नों की संख्या जो है आपका 150 होने वाले हैं। प्रत्येक सही उत्तर के चार अंक दिए जाएंगे और गलत के एक काटे जाएंगे। तो इसमें नेगेटिव मार्क्स भी है, आपको ध्यान देना होगा। और इसके साथ साथ यह जो परीक्षा का अवधि होगा वह आपका दो घंटा पंद्रह मिनट होने वाला है। आपका प्रारंभिक परीक्षा का भाषा का माध्यम जो होगा वह अंग्रेजी और हिंदी होगा। तो सब यहाँ पे आपको डिटेल से जो है मिल जा रहा है, आप देख सकते हैं। प्रारंभिक परीक्षा का सिलेबस क्या होने वाला है, देखिए यहाँ पे मेंशन है आपका। सामान्य अध्ययन के लिए सिलेबस है यहाँ पर। फिर उसी तरह सबका सिलेबस यहाँ आपका एक एक करके मेंशन किया गया है। मानसिक क्षमता से क्या होने वाला है, गणित से कहाँ से क्वेश्चन रहेंगे, सब यहाँ डिटेल से आपको मिल जाएगा। वहीं पासिंग मार्क्स का बात किया जाए तो देखिए आपका अलग अलग कैटेगरी वाइज जो है आपका मार्क्स रहने वाला है। क्वालिफाई मार्क्स ऑनलाइन का कब तक करना है और कब आपका कब से स्टार्ट होगा यह सब हम लोगों ने जान चुका है। यहाँ पे और कुछ क्लियर किया गया है।
आप देख सकते हैं वेबसाइट जो है आपका ये वाला होने वाला है, इसी पर जा कर के आपको ऑनलाइन करना है इसे। और कुछ महत्वपूर्ण बातें यहाँ दिए गए हैं जो कि आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा अगर आप योग्यता रखते हैं तो। तो यह जो वैकेंसी आए हुए हैं, यह जो वैकेंसी है आपका, वह आपका स्नातक स्तरीय पदों की नियुक्ति हेतु है और यह जो वैकेंसी है वह आपका बिहार कर्मचारी चयन आयोग के तरफ से आया हुआ है। ओके, thank you. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Best of luck.